नमस्कार मेरा नाम है दॉक्टर पूरुदहवन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है होट थप थेरिपी के बारे पे अकसर हम नेट पे जब भी सर्च करते हैं किड्नी फेलियर तो बहुत सारे आपको चाइनीज होस्पिटल या फिर आपको इंडिन होस्पि क्या फाइदे हैं क्या नुकसान है करना चाहिए नहीं करना चाहिए और सेंटिफिकली बॉड़ी में क्या होता है तो आपको समझने की जुरूरत है कि हमारी बॉड़ी में जो वेस्मेटिरियल है वो कई तेरिके से भाहर निकलता है यूनिं के रस्ते स्टूल के रस्ते और में यक्णी के रस्ते तो जब हमारी कड़नी खराब ओनी शूरू होती है तो हम क्या देखते हैं कि कि फेल्टर आओ नहीं कर पारी है कि वेस्स मिटिल को पॉडी में इछ trap हो रहा है आप यह जो वेस्ट में लिखंटा हो रहा है, उसे स्टूल से निकालने का रस्ता अच्छा नहीं होता, स्टूल के रस्ते वह नहीं निकल पातां पें बस एक और रस्ता रह जाता है, वो है पसीने के थेeyос जो पसीने होते हैं उसमें अगर भी आपने टेस्ट किया होगा तो उसका टेस्ट जो होता है वो होता है नमकी यानि पसीने में हमारे पास दो चीजे हमें पता है कि रिगलती है पहला है पानी तूसरा है नमक बोडी में जो भी एक्स्टा नमक है उपसीने के तूर निकल जात कि या इधी अधी पड़ियु एपनी बॉड़िक नस्वाटि एक पिछाफ पर लिज बढ़ा होता है तो अगर हम किसी पेषिंट को गरम पानी के टमम आप्टाथे हैं तो उसकी बॉड़ि में क्या होगा स्वेटिंग होगी अब को पानी में बैट्टिंग नजन नहीं पिरिएटिन टाउन में नहीं होता क्योंकि आप जिस पानी में बैठे हो पानी आपकी बौडी में अंदर अंटर नहीं नहीं जा रहा रहा अब जब किट्नी तख कुछ गया ही नहीं तो किट्नी को ऐसा क्या मिला कि वह अपने consent को सुधार ले गरम पानी में बैडने से हमाई यूरिया के सिंटम्स में आराम मिलता है बट किड्नी फिलियर में आराम नहीं मिलता creatinine के values बढ़ती चली जाती है अब creatinine की value क्यों बढ़ रही है क्योंकि kidney जो खराब continuously होती चली जा रही है क्योंकि kidney जो खराब होती है वो एक self-progressive disorder रहे अपने बढ़ने वाली बिमारी है इसकी पिछे कोईने कोई कारण होता है कारण अक्सब BP शुगर जादा देखनी को मिलता है कि BP से किड्नी खराब हो गई, सुकड़ गई, शुगर से खराब हो गई तो हमें यह चीज देखने को मिल रही होती है अब आपने कहा कि पानी में बैट गए बट BP और शुगर को मैनेज नहीं किया BP आपका अभी भी हाई है, शुगर आपका अभी भी हाई है तो इसका इंपैट क्या देखोगे कि किड्नी कॉंटिनियूसली खराब डैमेज लेती रहती है और जैसे जैसे डैमेज बढ़ता चला जाता है क्रेटनीं की वेल्यूस बढ़ते चली जाती है यूरिया की जो लेवल्स है वो थोड़े से डाउन जरूर होते हैं बट वो बिल्कुल नॉर्मलाइज नहीं हो पाते तो सिम्टम में हमें आराम जरूर मिलता है बट मारी किड्नी ठीक नहीं हो पाती अब जबाल यह उठता है कि क्या हमें होड़ थेरपी करनी चाहिए यह नहीं करनी चाहिए तो होड़ थेरपी के अगर फायदे और नुक्सान को अगर अपने माइंड में रखोगे तो आप इसे कर सकते हो अगर आपकी बॉड़ी में यूरिया के सिम्टम जादा है जब हम कुछ खाना खाते हैं वो लीवर के पास आता है और उस प्रॉसस कंदर यूरिया बनता है अब यूरिया क्योंकि रोज बन रहा है तो उसे रोज निकालना भी पड़ेगा क्यूभी गिंड़ी यह काम करते थी तो हमें रोज तब में बैठना पड़ता है तो symptomatic हमें आराम देखने को मिलेगा बट हम इसे long term में करते हैं तो हमें नुक्सान होना चुरू हो जाता है क्योंकि अगर पेशन डाबेटिक है पानी की टब में बैठ रहा है तो जक्खम स्किन सॉफ्ट हो जाती है जक्खम बनने के चांसिस होते है कि वहां पे जक्खम बन जाएंगा पेशन की कंडिशन खराब हो निशिर होती है गर्मी का मौसम है मैं जुन का मौसम है पेशन बैड गरम पानी में नीचे गरम उपा गर्मी तो हम एक और चीज़ दिखते है कि पेशन का जो हीट स्टॉक के चांसिस बहुत जाता पर जाते है तो वह दूसरी तीसरी है डेहईडरेशन पानी आपका लिमिट कर दिया गया पानी आपका यूरिंग के रस्ते भी जा रहा है पानी आपका पसीनी के रस्ते भी निकलने लगा तो हम बॉड़ी में डिहाइडरेशन के सिम्टम्स पे देखने के शिरू करते है कि पेशन की बॉड़ी बहुत ज्यादा डिहाइडरेट होनी शिरू हो जाती है है होड़ ट तो उसे अच्छा होता है कि वो सोना बात ले ले क्योंकि सोना बात में क्या होता है हम पानी में नी बैटे होते हैं हम स्टीम के अंदर होते हैं और बॉड़ी बे स्टीम लेने से आपकी स्वेटिंग होती है और क्योंकि इसमें हम बिल्कुल पानी की कॉंटेक्ट में बहुत कि अनुसाल लो जब बतस्ती करके उसे मत लो कि आपने लेना ही लेना है ठेंड के मौसम में सोना बात लेना अच्छा है होट अब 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 ले रहे हो तो उससे और कोंप्लिकेशन पैदा हो सकती है समझनी की जुरुत है कि अगर किड्नी खराब हो रही है तो किड्नी खराब होने के पीछे जो कारण है बीपी शुगर अगर आपने उन्हें अनकंट्रोल छोड़ा हुआ है और आप सोच रहो कि इस थेरपी से में ठीक हो जाँगा तो यह क्योंकि बीपी शुगर एक वर कंट्रोल में आ गए तो किड्नी को और नया नुकसान नहीं होगा जो हो चुका है बट नया नुकसान नहीं के वज़े से क्रेटनि लेवल आपके स्टेबल हो जाएंगे एक वर वर स्टेबल हो गए तो आपके क्रेटनि डाउन अने आपके स्टेबल होता है अब हो एक्युट इंफ्लमेशन भी होती है तो यह जो इंफ्लेम्ड पार्ट है यह रिकवर हो जाता है जो डेड़ पार्ट है वो रिकवर नहीं होता इसी वज़े से अगर किटनि लेवल आपका एठ है टीटमन शुर कोर के वो फो तक तो आज किसी मरे को इसी वज़े से हम क्या देखते है कि क्रेटनिन की लेवल जाओन होना असान है बट अगर हम यह सोचें कि हमारी किडनी पूरी रिवाइफर जागी यह गलत है तो आपको अपनी किडनी पर काम करना है किडनी को खराब करने वाली चीज़ों पर काम करना है और कैसे काम करती है कैसे काम नहीं करती क्योंकि इन चीज़ों के पर बहुत सारे अलड़ी स्टडीज हो चुकी है और जो चीज मैं आपको बता रहा हूं उन स्टडीज को देखते हुए अपने जो एक्स्पिरियंस और उसको डालते वे बता रहा हूं कि हमें यह जो हम एक्सप झालते है